अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर के अंदर हम phylum chordata की class pices को स्टडी करेंगे। एक्चुअल में ये एक सुपर क्लास है जिसके अंदर दो क्लासेस हैं फिशेज़ की। नंबर वन कॉन्ड्रिक्थीज, जिन्हें cartilaginous फिशेज़ भी कहा जाता है। नंबर टू ऑस्टिक्थीज, जिन्हें bony फिशेज़ भी कहा जाता है। सो एक्चुअल में pices एक सुपर क्लास होगी जिसके अंदर दो फिशेज़ की क्लासेज आ जाती हैं। pices का मतलब होता है फिशेज़, ये लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है फिशेज़। सो pices को हम डिफाइन कैसे करेंगे? अगर हम क्लासिफिकेशन को देखें तो कॉर्डेट्स के दो ग्रुप्स होते हैं, प्रोटोकॉर्डेट एंड यूकॉर्डेट। यूकॉर्डेट के अंदर जब हम जाते हैं तो हम हमें पता चलता है एक सब फाइलम आता है जिसे वर्टिब्रेटा कहा जाता है। वर्टिब्रेटा के दो डिवीजन्स आते हैं, एग्नेथा एंड ग्नेथोस्टोमेटा। ग्नेथोस्टोमेटा के अंदर class pices आती है। सो ग्नेथोस्टोमेटा का मतलब क्या है? जार्ड एनिमल्स, यानी ऐसे एनिमल्स जिनके जबड़े हों। सो इसका मतलब है pices fishes ग्नेथोस्टोमेटा के अंदर आती हैं तो इनके भी जबड़े होंगे। ये फूड को क्रश करके ग्राइंड करके ईट करने की इनके अंदर सलाहियत होगी। सो इन्हें हम डिफाइन कर सकते हैं कि pices क्या हैं, फिशेज़ क्या हैं, jawed vertebrates हैं और ये poikilotherms होती हैं, यानी कोल्ड ब्लडेड होती हैं फिशेज़ सारी। और poikilotherm आप अच्छे से जानते होंगे, ऐसे एनिमल्स को बोलते हैं जो कि अपने body temperature को रेगुलेट ना कर पाएँ, यानी बाहर की जो एनवायरनमेंट का temperature होता है उसी के अकॉर्डिंग इनका temperature एडजस्ट हो जाता है। यानी बाहर अगर सर्दी है तो इनका बॉडी का temperature भी ठंडा हो जाएगा, बाहर गर्मी है तो इनकी बॉडी का temperature भी गर्म हो जाएगा। सो ये होम्योस्टेसिस temperature की नहीं कर सकते, यानी इनका एक कांस्टेंट body temperature नहीं होता। ओके, सो fishes को हमने डिफाइन कर लिया। अब हम करेक्टरिस्टिक्स की तरफ तरफ चलते हैं। class pices की करेक्टरिस्टिक क्या है? फिशेज़ आपने देखी हुई हैं, खाते भी हैं इसे बहुत शौक से लोग। और सो एक डायग्राम आप किसी फ़िश की जहन में ले आएँ तो उसके अकॉर्डिंग हम करेक्टरिस्टिक स्टडी करते हैं। हैबिटेट आप आसानी से समझ जा, जाएंगे ये कि फिशेज़ क्या हैं, हमें पानी में ही मिलती हैं। सो ये एक्वेटिक हैं और पानी में marine समुद्री पानी में भी हो सकती हैं और fresh water में भी हो सकती हैं। इसमें ये जो कॉन्ड्रिक्थीज हैं ना, ये ज़्यादा आपको marine वाटर के अंदर ही मिलेंगी, fresh water में कॉन्ड्रिक cartilaginous फिशेज़ नहीं होती। इसकी एग्जांपल मैं आपको बता देता हूँ, शार्क। शार्क एक कॉन्ड्रिक्थीज है, यानी cartilaginous फिश है, जो कि आपको marine यानी समुद्र के पानी में ही मिलेगी, fresh water में नहीं मिलेगी। और ऑस्टिक्थीज bony फिशेज जो हैं ये आपको fresh water में भी मिलेंगी, marine वाटर के अंदर भी मिलेंगी। बॉडी की अगर हम बात करें तो इनकी जब हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो ये स्ट्रीम लाइन होती है। स्ट्रीम लाइन का मतलब क्या है? यानी कि हमवार स्ट्रक्चर होती है, यानी ये रेजिस्टेंस हवा और पानी की कोई भी ऐसी स्ट्रक्चर जो हवा और पानी की रेजिस्टेंस को चीर कर आगे बढ़ सके उसे हम स्ट्रीमलाइन स्ट्रक्चर बोलते हैं। सो fishes की जो स्ट्रक्चर है वो स्ट्रीमलाइन है, क्योंकि ये पानी के अंदर है, पानी की रेजिस्टेंस ज़्यादा है। सो पानी में आसानी से तैरने के लिए इनकी स्ट्रक्चर इस तरीके से, इनकी बॉडी की शेप इस तरीके से है कि ये आसानी से तैर सकती हैं, पानी को चीरती हुई आगे बढ़ती हैं। सो स्ट्रीमलाइन इनकी बॉडी होती है। मॉर्फोलॉजी की बात की जाए, यानी इनकी स्ट्रक्चर क्या है, तो वो डायग्रामेटिकली समझ लेते हैं। ये जहाँ पर मैंने एक फ़िश ड्रा कर रखी है, सो लेबलिंग भी मैंने कर रखी है, देखते हैं क्या क्या पार्ट्स इस फ़िश की बॉडी के अंदर हमें देखने को मिलते हैं। सबसे पहले आप देखें तो वेल डेवलप्ड आई होती है, इंसानों की तरह वेल डेवलप्ड आई होती है। और बट होता क्या है कि आई के ऊपर आई लिड नहीं है, जैसे हमारी आई के ऊपर आई लिड है, फिशेस की आई के ऊपर आई लिड नहीं होती, लेकिन इनकी आई के ऊपर निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन होती है। और ये निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन का मतलब क्या है, ये एक झिल्ली सी होती है और ट्रांसपेरेंट होती है, आसानी से नज़र नहीं आती। ह्यूमंस के केस में, हमारे केस में ये प्रेजेंट नहीं है। आ, ये विद the evolution ये गायब हो चुकी है, बट साइंटिस्ट मानते हैं कि कभी कभी ना कभार ये मौजूद थी इंसानों के अंदर भी। सो ये एक झिल्ली लाइक मेम्ब्रेन होती है जो इनकी आंखों को साफ़ करने का काम करती है, ऐसे आगे मौजूद होती है और आंख के ज़रिए ये देखते हैं डेफिनेटली। फिर नॉस्ट्रेल्स इनकी मौजूद होती हैं। अब बात ऐसी है कि नॉस्ट्रेल्स, जैसे हमारी जो नॉस्ट्रेल्स हैं हम यहाँ से सांस भी लेते हैं, बट फिशेज़ नॉस्ट्रेल्स के ज़रिए सांस नहीं ले सकती। नॉस्ट्रेल्स फिशेज़ के लिए जस्ट स्मेल एक सेंसरी ऑर्गन के तौर पर काम कर रही होती हैं, यानी स्मेल वगैरह को डिटेक्ट करती हैं नॉस्ट्रेल के ज़रिए फिशेज़। माउथ है, माउथ डेफिनेटली ईटिंग का काम करवाएगा और इसके साथ respiration में भी हेल्प करते हैं, क्योंकि ये पानी लेती हैं और वो पानी इनके मुंह के अंदर जैसे ही इंटर होता है सो गिल से बाहर जाता है। सो एक किस्म का respiration में भी इनके माउथ का रोल होता है। यहाँ पर अगर हम देखें तो एक ढक्कन होता है फिशेज़ के कान के ऊपर, एक ढक्कन होता है जिसे ऑपरकुलम कहा जाता है, जो फिशेज़ के जो gills हैं उन्हें कवर कर रखता है, ठीक है। और इस ऑपरकुलम के अंदर क्या होते हैं, gills होते हैं जिनके ज़रिए फिशेज़ रिस्पायर करती हैं, ठीक है। और ये जो ऑपरकुलम है ये cartilaginous यानी कॉन्ड्रिक्थीज फिशेज में नहीं मौजूद होता। एंड पर हम कॉन्ड्रिक्थीज के अंदर जो कुछ स्पेशलिटी है, यूनिक करेक्टरिस्टिक्स हैं, उन्हें स्टडी करेंगे, यानी कॉन्ड्रिक्थीज और ऑस्टिक्थीज के अंदर डिफरेंट डिफरेंस क्या होता है। बट यहाँ पर हम जनरली Pisces की जितनी भी स्ट्रक्चर्स हैं और जितनी भी करेक्टरिस्टिक्स हैं उन्हें देखने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा फिशेज़ के पास फिन्स होते हैं, आप जानते हैं फिशेज़ क्या हैं, फिन्स रखने वाले एनिमल्स हैं, यानी पर वगैरह इनके होते हैं। सो यहाँ पर ऑपरकुलम के पास ही साइड पर Paired fins होते हैं। Paired fins का मतलब यह है कि फ़िश की एक साइड पर भी है, दूसरी साइड पर भी Paired फिन है, ठीक है। सो ये जो फिन्स हैं इन्हें पेक्टोरल फिन्स कहा जाता है। सो आप इन्हें एज अ बाजू समझ सकते हैं, जैसे इंसानों के बाजू हैं ना, तो फिशेज़ के जो पेक्टोरल फिन्स हैं वो बाजू की तरह हैं और ये इन्हें स्विमिंग में हेल्प करते हैं। फिर यहाँ पर जब नीचे आते हैं तो यहाँ पर Paired एक और साइडों में, यानी यहाँ नीचे पर साइडों पर दो फिन्स और लगे हैं और इन्हें आप इनकी फिशेस की टांगें समझ सकते हैं। सो इन्हें पेल्विक फिन्स कहा जाता है। ये भी Paired होते हैं, दोनों साइड पर मौजूद होते हैं और ये भी स्विमिंग के लिए इनको हेल्प करते हैं। इसके अलावा फिशेस की बॉडी के ऊपर स्केल्स होते हैं। आप जानते हैं कि स्केल्स आपने अच्छी तरीके से देखे होंगे, जब फिशेस खाते हैं तो ये स्केल्स हटा लेते हैं हम। स्केल्स हार्ड स्ट्रक्चर होती है, इनका एक्सोस्केलेटन स्केल्स होते हैं, ठीक है। और ये स्केल्स क्या करते हैं, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं फिशेस को, ठीक है। फिर यहाँ पर पेल्विक फिन और एनल फिन के दरमियान पर एनस मौजूद होता है, जहाँ से ये फीसिस को एक्सक्रीट करती हैं। और यहाँ पर ही जेनिटल पोर भी होते हैं जहाँ से यूरिया और Fertilization वाला प्रोसेस होता है। और यहाँ पर ये एनल फिन आ गया जो कि मीडियन फिन है। और याद रखिए मीडियन फिन का मतलब क्या है, यानी ऐसा फिन जो Paired नहीं है, ठीक है, Paired यानी दोनों तरफ मौजूद नहीं है, सिर्फ उनकी मीडियन सेंटर वाली लाइन पर मौजूद है। सो ये जो एनल फिन होता है ये एक ही होता है, इनके दरमियान में मौजूद है। और इसका काम क्या होता है, बैलेंसिंग, फिशेस को बैलेंस करने में हेल्प करता है। फिर यहाँ पर जाते हैं तो टेल पर एक और फिन मौजूद होता है जिसे कॉडल फिन कहा जाता है। ये भी एक मीडियन फिन है, यानी it is a type of median fin, और ये इन्हें स्विमिंग में हेल्प करता है। टेल के ज़रिए फिशेस तैरती हैं और ये भी सिंगल होता है, Paired नहीं होता। फिर जब हम ऊपर आते हैं तो ऊपर एक डॉर्सल फिन होता है, क्योंकि आप जानते हैं कि फ़िश की ये ऊपर वाली सरफेस डॉर्सल है, ये नीचे वाली वेंट्रल है। ये एंटीरियर आ गई, ये पोस्टीरियर आ गई, और पोस्टीरियर को हम कॉडल भी बोलते हैं। सो डॉर्सल सरफेस सरफेस पर जो फिन मौजूद होगा उसे डॉर्सल फिन कहेंगे, और ये भी मीडियन फिन है, यानी ये Paired नहीं होता, सिंगल होता है, सेंटर में होता है, और ये बैलेंसिंग में हेल्प करता है फ़िश को। इसके अलावा एक लाइन सी होती है फ़िश के दरमियान में, यानी सेल्स की एक लाइन होती है सेंटर में जिसे lateral line कहा जाता है, और इसका फंक्शन क्या होता है कि ये वाइब्रेशन को सेंस करती है। It sense vibrations, यानी पानी के अंदर इनके पास कोई फ़िश तैर रही है, सो पानी के अंदर वाइब्रेशन जनरेट हुई, वाइब्रेशन अकर हुई, सो वो वाइब्रेशन इनकी ये जो lateral line पर मौजूद सेल्स हैं वो डिटेक्ट करते हैं। और वो कौन से सेल्स होते हैं, सेंसरी हेयर सेल्स होते हैं lateral line पर मौजूद, और वो क्या करते हैं, उस उसको डिटेक्ट करते हैं। अब डिटेक्ट करने का फ़ायदा क्या हुआ, यानी इसकी मदद से, इन सेंसरी हेयर सेल्स की मदद से ये वाइब्रेशन को डिटेक्ट करते हैं फिशेस, और इसकी मदद से एक तो अगर इन्हें किसी चीज़ का शिकार करना है तो इन्हें पता चल जाता है कौन से एरिया में वाइब्रेशन हुई है, उस तरह मूव करती हैं, या शिकार से भागने के लिए मूव करती हैं। सो इस तरीके से इनको ये बेनिफिट होता है। सो तकरीबन मॉर्फोलॉजी की सारी चीज़ें कवर कर ली हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि फिशेस के अंदर जो अंदर वाली स्ट्रक्चर जहाँ पर हमें नज़र नहीं आती वो स्टडी करते हैं, जैसे कि ईयर्स, फिशेस के अंदर ईयर्स भी होते हैं, ठीक है, और सिर्फ इंटरनल ईयर होता है ह्यूमंस की तरह, जो मिडल ईयर है, एक्सटर्नल ईयर ये एबसेंट होता है, इंटरनल ईयर होता है क्योंकि पानी के अंदर साउंड ट्रेवल कर सकती है, इसलिए ये फिशेस के अंदर ईयर होता है और ये साउंड को सुन सकती हैं। बोयंसी है कि इनके अंदर करेक्टरिस्टिक आ गई फिशेस के अंदर, यानी एयर ब्लैडर होता है और इस एयर ब्लैडर की मदद से इनके अंदर हवा, एयर ब्लैडर के अंदर एयर होगी, सो ये ऊपर सरफेस पर आसानी से तैर सकती हैं, थकती नहीं है। बट ये एयर ब्लैडर जो है ये कॉन्ड्रिक्थीज के अंदर नहीं होता, इसलिए कॉन्ड्रिक्थीज यानी शार्क एग्जांपल ले लेते हैं, वो कंटिन्यूसली वाटर के अंदर मूव करती रहती है, क्योंकि अगर वो तैरे स्विमिंग स्विम नहीं करेगी तो वो पानी के अंदर बैठ जाएगी, क्योंकि उसकी बॉडी के अंदर एयर ब्लैडर मौजूद नहीं है।
ओके, किडनी इनके मीजोनेफ्रिक हैं, ठीक है। मीजोनेफ्रिक का मतलब क्या है कि बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं है जैसे ह्यूमंस के होते हैं, ह्यूमंस के मेटानेफ्रिक होते हैं। सो ह्यूमंस की भी जब किडनी की डेवलपमेंट होती है तो मीजोनेफ्रिक किडनी बनता है, फिर मेटानेफ्रिक किडनी बनता है। So mesonephric kidney kind of interface है between pronephric and metanephric. So ये एक दरमियान वाली रेंज हम इसे कह सकते हैं। और इस किडनी के अंदर ट्वेंटी टू फोर्टीन नेफ्रॉन्स होते हैं, जबकि मेटानेफ्रिक जो ह्यूमंस का केस है उसमें मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन्स हो सकते हैं। और किडनी के ज़रिए ये excretion करते हैं और ऑस्मो रेगुलेशन करते हैं, यानी साल्ट वगैरह का बैलेंस बरकरार रखती हैं फिशेस। सर्कुलेटरी सिस्टम इनके अंदर क्लोज होता है, डेफिनेटली क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है, तो इसका मतलब है इनके अंदर रेड ब्लड सेल्स भी हैं, हीमोग्लोबिन, ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। हार्ट इनका टू चैम्बर्स होते हैं और इसे वेनस हार्ट भी बोलते हैं क्योंकि इनके हार्ट के अंदर डायरेक्ट ऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं जाता, गिल से इनकी ब्लड पूरी बॉडी में जाता है और वापस आकर हार्ट में गिरता है और हार्ट से फिर ट्रैवल करता है। सो इसे हम वेनस हार्ट भी बोलते हैं। सो दो चैम्बर्स हैं, auricle and ventricle. Digestive system इनके अंदर वेल डेवलप्ड होता है, नर्वस सिस्टम होता है यानी ब्रेन होता है, मस्कुलर सिस्टम होता है, मसल्स वगैरह होते हैं। और रिप्रोडक्शन अगर हम देखें तो इनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है और ये यूनिसेक्सुअल एनिमल्स हैं, यानी मेल और फीमेल सेक्स डिफरेंट होते हैं और मैटिंग करते हैं एक दूसरे के साथ। और Fertilization की अगर हम बात करें तो Fertilization इनके अंदर एक्सटर्नल भी होती है और internal भी होती है, एक्सटर्नल एंड internal. और आप अच्छे से जानते होंगे एक्सटर्नल Fertilization का मतलब ये है कि अंडा और स्पर्म बाहर, बॉडी के बाहर जो हैं उनकी फ्यूजन हुई तो ये एक्सटर्नल Fertilization है। अगर बॉडी के अंदर हुई तो internal Fertilization है। Internal Fertilization ज़्यादातर आपको कॉन्ड्रिक्थीज के अंदर देखने को मिलेगी। और ये oviparous होते हैं यानी अंडे देते हैं फिशेस, और ओवी वीवी पेरस, ओवा वीवी पेरस भी होते हैं, यानी कि फिशेस क्या करती हैं अंडा देकर और बॉडी के अंदर ही उस अंडे को स्टोर करती हैं और उस अंडे में से जब बच्चा मिल निकलता है तो उस बच्चे को बॉडी से बाहर निकालती हैं। सो अंडा दिया ओवा एंड उस अंडे की अंडे के अंदर जो बच्चा था वो पैदा हुआ और फिर उसे उसकी बर्थ की, तो ओवा वीवी पेरस इस करेक्टरिस्टिक को हम बोलते हैं। ओके, सो ये जनरल करेक्टरिस्टिक्स हमने Pisces के देख लिया। अब हम थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं कॉन्ड्रिक्थीज एंड ऑस्टिक्थीज को। सो कॉन्ड्रिक्थीज को स्टडी करेंगे तो ऑस्टिक्थीज हमारे पास आसानी से समझ आ जाएगा हमें। कॉन्ड्रिक्थीज ऐसे एनिमल्स हैं, ऐसी फिशेस हैं जो सिर्फ आपको marine वाटर के अंदर मिलेंगी, fresh water में नहीं होती, जबकि Osteichthyes fresh water and marine दोनों में पाई जाती हैं। ऑस्टिक कॉन्ड्रिक्थीज के जो स्केल्स हैं, यानी ये जो आपको नज़र आ रहे हैं स्केल्स, उनको प्लेकॉइड स्केल्स कहा जाता है, यानी वो नोकीले से स्केल्स होते हैं और जैसे जैसे फिश बड़ी होती है वो प्लेकॉइड स्केल्स की खूबी ये है कि वो स्केल बड़ा नहीं होता, उसकी नंबरिंग ज़्यादा होती रहती है, यानी स्केल का साइज सेम ही है, नंबरिंग ज़्यादा, बॉडी बड़ी हुई नंबरिंग ज़्यादा। जबकि ये वाला जो स्केल है इसे साइक्लॉइड स्केल भी बोलते हैं। ये fish जैसे जैसे बड़ी होगी ये इनका स्केल भी बड़ा होगा। सो आपने बोनी फिशेस खाई होंगी तो बड़ी fish के स्केल बड़े होते हैं। ओके, कॉन्ड्रिक्थीज जो हैं उनका एंडोस्केलेटन डेफिनेटली कॉन्ड्रिक का मतलब ही यह होता है cartilaginous. सो एंडोस्केलेटन इनका होगा कार्टिलेज से मिलकर बना हुआ। सो एंडोस्केलेटन इज़ cartilaginous. इनका जो ऑपरकुलम है, ऑपरकुलम एब्सेंट होता है, जो पहले भी मैंने आपको बता दिया, यानी शार्क का अगर हम देखें तो ऑपरकुलम ढक्कन गिल्स के ऊपर नहीं मौजूद, ओपन स्लिट्स होती हैं जो हमें नज़र आती हैं। और एयर ब्लैडर कॉन्ड्रिक्थीज के अंदर एब्सेंट होता है, इसकी इसी वजह से मैं आपको बोलता हूँ जो शार्क है वो कंटिन्यूसली तैरती रहती है, अगर नहीं तैरेगी तो पानी के अंदर सिंक नीचे बैठ जाएगी। और कॉन्ड्रिक्थीज क्योंकि ज़्यादा इंटरनल Fertilization करती हैं, सो इंटरनल Fertilization के लिए इनके पास एक ऑर्गन होता है जिसे क्लैस्पर कहा जाता है। ये क्लैस्पर क्या करता है, ओपन करता है जेनिटल ओपनिंग को, ताकि इंटरनल Fertilization आसानी से हो सके। ओके, क्विकली रिव्यू कर लेते हैं आज हमने क्या स्टडी किया class Pisces को, जिसके अंदर सुपर class Pisces को, जिसके अंदर दो क्लासेस हैं, कॉन्ड्रिक्थीज एंड ऑस्टिक्थीज। ऑस्टिक्थीज bony fishes हैं जिसमें बहुत सारी सालमन, राहू जो आप खाते हैं, थैला, सिल्वर, ये सारी क्या हैं, ऑस्टिक्थीज आती हैं। और कॉन्ड्रिक्थीज के अंदर एग्जांपल आप शार्क की ले सकते हैं। सो ये bony fishes होती हैं, ये cartilaginous fishes होती हैं। कैरेक्टरिस्टिक की जब हम बात करते हैं तो फिशेस आपको हमेशा पानी के अंदर मिलेंगी, marine और fresh दोनों किस्म के पानी के अंदर मौजूद होंगी। बॉडी इनकी स्ट्रीमलाइन है जो रेजिस्टेंस को तोड़कर आसानी से इनको तैरने में हेल्प करती है। मॉर्फोलॉजी की जब हम बात करें तो हमने देखा फिशेस की आई होती है, वेल डेवलप्ड नोस्ट्रिल्स होती हैं, स्मेल के लिए माउथ होता है जहाँ से वो ईट करती हैं, रिस्पायर करती हैं, gills होते हैं, ऑपरकुलम होता है, gills के ऊपर एक ढक्कन होता है, फिर fins होते हैं जो कि पेक्टोरल और पेल्विक हमने स्टडी किया, ये दोनों तैरने में हेल्प करते हैं। और कॉडल फिन ये भी तैरने में हेल्प करता है। दो fins ऐसे हैं जो डॉर्सल और एनल फिन है, ये इनको बैलेंस करने में हेल्प करते हैं। फिर इनकी बॉडी के सेंटर में कुछ सेल्स की एक लाइन चल रही होती है जिसे lateral line कहा जाता है, जो कि वाइब्रेशन को डिटेक्ट करती हैं और जिन पर सेंसरी हेयर सेल्स मौजूद होते हैं, जिसकी मदद से ये प्रीडेटर से बचने की भी रोल इनका आ जाता है और ये फूड की तरफ भी मूव कर सकती हैं। और यहाँ पर एनस मौजूद होता है, बॉडी के ऊपर स्केल्स होते हैं, ईयर इनके बॉडी के अंदर मौजूद होता है, मीजोनेफ्रिक किडनीज होते हैं बोएंसी के लिए, एयर ब्लैडर मौजूद होता है, सर्कुलेटरी सिस्टम इनका क्लोज होता है, हार्ट टू चैम्बर्स का होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम, नर्वस सिस्टम और मस्कुलर सिस्टम डेवलप्ड होता है। रिप्रोडक्शन इनके अंदर सेक्सुअल होती है और ये यूनिसेक्सुअल होते हैं, यानी sexes separate होते हैं। Fertilization internal और एक्सटर्नल दोनों हो सकती है। अंडे देते हैं और बच्चे भी देते हैं, अंडा देकर बॉडी के अंदर पाल कर बच्चा भी देते हैं। सो ovaviviparous characteristic भी आ जाता है। होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त है, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।